दोस्तों time and work का क्वेश्चन पढ़ते ही साथ आपके दिमाग में तुरंत आता है कि आप इस क्वेश्चन को हल कैसे करें और हल करें तो शुरू कहां से करें। क्यों? क्योंकि आपको सबसे पहले इसमें कॉन्सेप्ट की ज़रूरत पड़ती है और जो कि आपका बहुत ज़्यादा पावरफुल कॉन्सेप्ट नहीं होने की वजह से या बेसिक कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं होने की वजह से आप इन क्वेश्चनों को हल नहीं कर पाते हो। लेकिन आज हम इस वीडियो में सबसे पहले कॉन्सेप्ट की बात करेंगे और साथ ही साथ जो प्रीवियस एग्जाम में क्वेश्चन बहुत बार रिपीटेड हैं उन क्वेश्चनों को भी हल करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन जो हमारा लिखा हुआ है आप उसको पढ़ सकते हैं। उसके पहले मैं आपके लिए बताऊं कि कार्य क्षमता इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होती है किसके समय की, मतलब जिसको समय ज़्यादा लग रहा है मतलब उसकी कार्य क्षमता है, जो काम करने की स्पीड है वो कैसी है, कम है। और जिसको समय कम लग रहा है तो उसकी काम करने की या जो वर्क स्पीड है वो कैसी है, ज़्यादा है। इसी को आप उल्टा भी पढ़ सकते हो, जिसकी वर्क स्पीड कम है उसको समय भाई कैसा लगेगा, ज़्यादा लगेगा ना, और जिसकी वर्क स्पीड ज़्यादा है उसको समय कम लगेगा। सेम जैसे कि इस क्वेश्चन में लिखा हुआ है, क्वेश्चन नंबर फर्स्ट, ए किसी काम को 10 दिन में कर सकता है वह बी उसी काम को 15 दिन में कर सकता है, तो दोनों मिलकर उस काम को कितने दिन में करेंगे। सबसे पहले तो यहाँ पर हमारे लिए ये देखना होगा कि यार यहाँ पे काम तो दिया ही नहीं है कि आखिर काम क्या, कौन सा काम करना है। तो यहाँ पे दिया है कि ए किसी काम को कितने दिन में कर सकता है दोस्तों, 10 दिन में कर सकता है, और बी उसी काम को बोला जा रहा है कि 15 दिन में कर सकता है। मैं ऐसा मानता हूं कि कई स्टूडेंट ऐसे होंगे जिनको ये आता है, लेकिन फिर भी आप बहुत धैर्य से देखें और आपके कॉन्सेप्ट को डेवलप और ज़्यादा करें, ठीक है। ए किसी काम को 10 दिन में कर रहा है और बी उसी काम को, तो काम तो दोनों सेम कर रहे हैं, लेकिन काम आखिर हम क्या माने क्या बनाएं, तो इन दोनों के एलसीएम से, किससे, एलसीएम से हम काम का निर्धारण करते हैं। जैसे 10 और 15 का जो एलसीएम आएगा वो कितना हो गया दोस्तों, 30 होगा। इसको हम मान लेंगे कुल काम, ये हो जाएगा टोटल वर्क। अब कुल काम 30 है, या फिर आप 30 कुर्सी मान सकते हैं या ईंटें मान सकते हैं, जो आपकी मर्जी। मतलब यहां से ये हुआ फिक्स कि ए किसी काम को, ए 30 कुर्सियों को 10 दिन में बना सकता है, तो भाई एक दिन में कितनी कुर्सी बना रहा होगा ये, ये ही क्या कहलाएगी, यही तो उसकी कार्य क्षमता या वर्क स्पीड कहलाएगी ना। तो ये देखा हमने 3 बनाएगा ना, तो यहां पर क्या लिखेंगे दोस्तों हम, कार्य क्षमता। अब ये लिखने देखने और समझाने में ज़्यादा समय ले रहा है, बाकी आप ओरली करोगे इन सभी क्वेश्चन को, इस बात की गारंटी है। तो आपने देखा कि ए तीन कुर्सी एक दिन में बनाएगा तो तीन गुणा दस बराबर तीस बन गई, क्योंकि दस दिनों तक काम करेगा ना वो। इसी तरीके से दस दिन में तीस कुर्सी बना रहा तो एक दिन में कितनी बना रहा होगा, तीन। अब यहां पर अगर महीने होता तो ये एक महीने की बात होती, यहां पर अगर घंटे होता तो ये एक घंटे की बात होती, यहां पर अगर मिनट होता तो ये एक मिनट की। मतलब कुल मिला के बोलने का ये है मेरा कि जो वर्क स्पीड होती है या वर्क कैपेसिटी होती है वो पर यूनिट पे डिपेंड करती है। क्लियर है?
बी उसी काम को, मतलब सेम तीस कुर्सी को जो हमने मानी हुई है, कितने दिन में बना सकता है? पंद्रह। तो भाई एक दिन में कितनी बना रहा होगा भाई? पंद्रह दूनी तीस, दो काम पर डे या फिर दो कुर्सी पर डे हमसे पूछा जा रहा है। तो दोनों मिलकर उसी काम को कितने दिन में करेंगे? वही तीस कुर्सी कितने दिन में बनाएंगे? टोटल काम कितना है दोस्तों? तीस। कौन कौन करना चाहता है इनको या कौन कौन करेगा? ए और बी मिलके। तो ए प्लस बी तीस बटे में ए की वर्क कैपेसिटी कितनी है दोस्तों? तीन है, और बी की वर्क कैपेसिटी कितनी है? दो है। तो तीन दो पाँच, डिवाइड कर दो, कितना दिन आ जाएगा दोस्तों? छह दिन। इससे आपको बेहतर कोई भी कहीं पे कॉन्सेप्ट नहीं मिल सकता, क्योंकि एक आपने देखा होगा कई जगह जो पढ़ लिया होगा आपने, तो एक बटे दस और एक बटे पंद्रह से भी करते हैं, लेकिन ये आगे जाके धीरे धीरे फेल हो जाता है। इसमें आपको उल्टा भी करना पड़ता है, ये सीधा वर्क कैपेसिटी होता है। इसी को हम मॉडिफाई करके कैसे कर रहे हैं, ऊपर लिख के इनका एलसीएम यहाँ भी लेते हैं, तो यहाँ पे हम एलसीएम इस तरीके से ले रहे हैं। I hope कि आपके लिए कॉन्सेप्ट समझ में आया होगा। मैं फिर से रिपीट कर दूं कि ये जो भी क्वेश्चन मैं ले रहा हूं आपको फाउंडेशन, बेसिक फाउंडेशन बहुत ज़्यादा मजबूत बनाने के लिए, और वही क्वेश्चन मैं ले रहा हूं जो रिपीटेड हैं, कई बार रिपीटेड हैं और आने वाले एग्जाम की दृष्टि से बहुत ज़्यादा आईएमपी हैं। तो दोस्तों क्वेश्चन आपके सामने है, आप पढ़ के और इसको हल कर सकते हैं। तो वीडियो आप रोक के इसके लिए हल कीजिए और आंसर आप कमेंट कीजिए, और अगर आपको फिर भी अभी कोई समस्या है तो आप वीडियो को देखिए। क्वेश्चन नंबर सेकंड है, किसी काम को 24 दिन में जबकि बी उसी काम को 30 दिन में कर सकता है और सी की सहायता से भी पूरे काम को। इस क्वेश्चन को दोस्तों मैंने थोड़ा सा लेवल बढ़ा दिया है इस क्वेश्चन का, क्लियर है। सी की सहायता से भी पूरे काम को 10 दिन में समाप्त कर सकते हैं, तब सी अकेला उसी काम को कितने दिनों में पूरा करेगा, इसमें सिंगल का पूछ रहा है। तो ध्यान दीजिए यहाँ पर ए किसी काम को कितने दिन में कर रहा है दोस्तों, 24 दिनों में कर रहा है, क्लियर है। और बी उसी काम को कर सकता है 30 दिन में, ठीक है। फिर आगे दिया है और सी की सहायता से वे पूरे काम को, तो ये लाइनों में दोस्तों ट्विस्ट होता है, यहीं पर क्या होता है क्वेश्चनों के गलत होने की संभावना बढ़ जाती है। वे पूरे काम को, सी की सहायता से वे पूरे काम को, मतलब कौन, ए बी और सी, मतलब ए बी और सी की सहायता ले रहे हैं। तो यहां पर आएंगे दोस्तों तीनों, ये होते हैं दोस्तों ट्विस्ट वाले क्वेश्चन, क्लियर है। यहीं पे ये कॉन्सेप्ट थोड़ा सा हमारा गड़बड़ हो जाता है अगर हमारी फाउंडेशन मजबूत नहीं है तब। अब दोस्तों क्वेश्चन हो गया फर्स्ट की तरह कि ये किसी काम को अकेला 24 दिन में, बी उसी काम को 30 दिन में, और तीनों मिलके या फिर सी की सहायता से 10 दिन में कर सकते हैं। काम क्या पता ही नहीं है, तो इन तीनों का हम लेंगे एलसीएम। एलसीएम कितना आएगा दोस्तों, यहाँ पर 120 आ जाएगा। एलसीएम लेने के लिए अगर आपको कोई समस्या है तो मैंने एक वीडियो अलग से बना रखी है, आपको आई बटन या फिर डिस्क्रिप्शन में उसकी लिंक मिलेगी, तो आप वहां से एलसीएम HCF पढ़ सकते हैं, ठीक है ना। यहाँ पर ये टोटल काम मान लिया दोस्तों हमने इन तीनों के एलसीएम से, और इनको आप काम में कुर्सियां भी बोल सकते हो, ईंटें भी बोल सकते हो। तो ए 120 काम 24 दिन में कर सकता है भाई, तो इसकी कार्य क्षमता क्या होगी, वर्क कैपेसिटी क्या होगी पर डे की, ये हमको यहां से पता करना है। क्लियर है ना। बी 30 दिन में इसी 120 काम को कर सकता है, तो इसकी वर्क कैपेसिटी कितनी होगी दोस्तों, इसकी वर्क कैपेसिटी कितनी होगी, 4 हो जाएगी। इसकी वर्क कैपेसिटी कितनी होगी, 5। मतलब ए अकेला 5 कुर्सी या 5 ईंटें या 5 काम पर डे कर सकता है। इसी तरीके से यह 5 काम करते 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 24 दिनों तक 120 पूरे काम को कर देगा। इसी तरीके से बी अकेला सेम तीनों मिलके 10 दिन में इसी काम को निपटा देते हैं। तो भाई इन तीनों की वर्क कैपेसिटी कितनी होगी, 10 का आप 120 में भाग दे देंगे तो कितनी होगी, 12 काम पर डे, 12 काम पर डे। क्लियर है। यहां से अब हमारे लिए क्या बताना है कि सी अकेला उसी काम को कितने दिन में पूरा करेगा। तो सबसे पहले हम सी की वर्क कैपेसिटी, कार्य क्षमता निकालेंगे, जो कि यहाँ पे अगर आप देख पा रहे हो तो ए बी सी लिखा हुआ है, ठीक है ना। तो तीनों की जो वर्क कैपेसिटी है वो कितनी है, 12 है, क्लियर है। लेकिन हमें सी की वर्क कैपेसिटी चाहिए है, तो ये ए और बी की वर्क कैपेसिटी जोड़ के हम टोटल में से घटा देंगे, तो 5 4 9, 12 में से आप 9 घटाएंगे तो कितनी आ जाएगी, 3 काम पर डे की जो क्षमता है वो किसकी होगी दोस्तों, सी अकेले की होगी। तो सी अकेला पूरे काम को, कितने काम को दोस्तों, 120 काम को कितने दिन में करेगा, तो 120 बटे में 3, तो कितना आ जाएगा दोस्तों यहाँ पे 40 दिन। सेकंड आपका ऑप्शन नंबर बी आंसर हो गया। आई होप कि आप वीडियो को समझ पा रहे होंगे। देखिए दोस्तों क्वेश्चन नंबर थर्ड हमने थोड़ा सा लेवल इसका चेंज किया है, क्योंकि अभी हम वैसे मैंने आपको बता रखा है कि फाउंडेशन के ही क्वेश्चन देख रहे हैं, मतलब टाइम एंड वर्क की जो एक्चुअल फाउंडेशन क्या होती है, मतलब बेस जो जड़ें हैं हम उन पे बात कर रहे हैं। तो क्वेश्चन थोड़े बहुत इधर उधर चेंज हो सकते हैं, आप बिल्कुल भी टेंशन ना लें। अगर आपको कोई समस्या है तो आप वीडियो धीमा, तेज या फिर बार बार रिपीट करके भी देख सकते हैं और चीज़ों को समझ सकते हैं, अगर आप सही मायने में चीज़ों को सीखना चाहते हैं तब। क्वेश्चन नंबर थ्री, एक की कार्य क्षमता वर्क कैपेसिटी बी से 3 गुनी है तथा ए किसी काम को करने में 20 दिन का समय लेता है, तो बी उसी काम को कितने दिन में करेगा। क्लियर है। यहां से अगर हम इस क्वेश्चन की बात करें दोस्तों तो आप तो ओरली भी कर सकते हो भाई, एक ही कार्य क्षमता बी से कितनी है, 3 गुनी है, तो भाई इसका समय जो होगा कैसा होगा, वन बाई थ्री होगा। इसका समय कैसा हो गया, 3 गुना होगा। तो ये अगर किसी काम को 20 दिन में करता है तो बी उस, उसी काम को कितने दिन में करेगा दोस्तों, 60 दिन में करेगा। सिंपल आपका ये रहा आंसर। लेकिन हम अभी फाउंडेशन की बात कर रहे हैं तो हम इस चीज़ों को हल करेंगे। एक ही कार्य क्षमता यहाँ पर हम लिख रहे हैं दोस्तों, क्या कार्य क्षमता लिख रहे हैं, ये ए की और ये बी की। ए की कार्य क्षमता कैसी है भाई, बी से 3 गुनी है, तो बी की कार्य क्षमता कितनी आ जाएगी भाई, एक आ जाएगी। तो यहाँ पर समय कैसा लगेगा, अब आपको बहुत अच्छे से पता है कि जिसकी कार्य क्षमता ज़्यादा होगी उसको समय कम लगेगा और जिसकी कार्य क्षमता कम होगी उसको समय ज़्यादा लगेगा। इसका मतलब मैं पहले ही आपको बता चुका हूँ कि जो वर्क कैपेसिटी या कार्य क्षमता है वो समय की कैसी है, इनवर्सली प्रोपोर्शनल है, व्युत्क्रमानुपाती है, जस्ट अपोजिट होती है। तो यहाँ पे अगर हम देखें कि ए को समय कितना लगेगा एक और बी को समय कितना लगेगा तीन। आया कहाँ से, आया इधर से। इसका जो समय होगा भाई ए का कितना हो गया एक बटे तीन और बी का क्या रहेगा एक बटे एक ही रहेगा। इसका क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करेंगे, इसका इधर हो जाएगा, इसका इधर, तो ये तीन इधर पहुंच गया। तो इस तरीके से जो समय का अनुपात हुआ ए और बी के वो एक अनुपात तीन है और जो कार्य क्षमता का अनुपात है वो कितना है दोस्तों, तीन अनुपात एक है। क्लियर है। अब यहाँ हमको दिया गया है कि ये किसी काम को कितने दिन में कर सकता है दोस्तों, बीस दिन में कर सकता है। तो कितना गुना है बीस, तो तीन का भी हम कितना गुना करेंगे बीस, तो बी उसी काम को कितने दिन में करेगा, साठ दिन में। सिंपल। ऐसे अगर आपको कोई प्रॉब्लम है तो इसी को आप पिछले पैटर्न से भी देख सकते हैं भाई। ए की और बी की कार्य क्षमताएं मतलब हमको दी गई है, ए की कार्य क्षमता दी गई है, बी से कितनी है भाई, तीन गुनी है, तो बी की कितनी होगी, एक ही होगी ना, सिंपल। यहाँ पे हमको दिया गया है कि ये किसी काम को बीस दिनों में कर सकता है, कितने दिन में कर सकता है, बीस दिन में, और बी का हमसे पूछा है कि बी कितने दिन में करेगा। अब आपको अगर अभी पिछला याद हो, यहाँ पे हम इन दोनों के दिनों का या समय का एलसीएम लेके लिखते थे और इस समय का इसमें भाग देने पे वर्क कैपेसिटी आती है। मतलब ये है कि कुल काम में कुल दिनों का या कुल समय का भाग देंगे तो कार्य क्षमता निकलेगी, हमारी स्पीड निकलेगी। क्लियर है। तो अगर हम स्पीड या कार्य क्षमता का कुल दिनों में गुणा कर देंगे तो कुल समय आ जाए, सॉरी कुल काम आ जाएगा। तो 30 का 20 गुना कितना हो जाएगा, 60। तो 60 हमारा टोटल काम आ चुका है। क्लियर है। लेकिन यहाँ पर बी की जो कार्य क्षमता है वो एक है, एक काम करने की पर डे की। क्लियर है। तो भाई वो 60 काम को कितने दिन में करेगा, 60 ही दिन में करेगा ना। तो इस तरीके से आपका आंसर डी यहाँ से भी और यहाँ से भी, ये दोनों तरीके हैं। आपको जो पसंद आता है आप उससे कीजिए। मैं आपके तर्कस में जितने तरीके के बाण होते हैं एक किसी व्यक्ति के या किसी क्वेश्चन को हल करने के, मैं आपको सभी दूंगा। ठीक है। देखिए दोस्तों क्वेश्चन नंबर फोर, एक ही कार्य क्षमता बी से तीन गुनी है, इसलिए वह एक काम को पूरा करने में बी से साठ दिन कम समय लेता है। क्वेश्चन फर्स्ट इसमें पूछा जा रहा है तो ए अकेला उस काम को कितने दिन में करेगा। क्वेश्चन सेकंड इसी में मैंने बनाया हुआ है, या डबल भी पूछे जाते हैं और नहीं भी पूछे जाते, तब भी हम एक ही क्वेश्चन में डबल को कर रहे हैं और दोनों मिलकर उस काम को कितने दिन में पूरा करेंगे। अगर इसी क्वेश्चन को हम ओरली करना चाहते हैं दोस्तों, माइंड में मौखिक करना चाहते हैं, तब क्या करेंगे कि कार्य क्षमता बी से तीन गुनी है, मतलब जो कार्य क्षमता होती है समय के अपोजिट होती है, तो समय लगेगा ए के लिए कितना लगेगा दोस्तों, एक लगेगा, बी के लिए कितना लगेगा, तीन यूनिट लगेगा। समय का अंतर हुआ कितना, दो यूनिट, और दो यूनिट बराबर साठ, क्योंकि साठ दिन कम लेता है ना बी से कौन, ए, वर्क कैपेसिटी ज्यादा होने की वजह से, तो दो यूनिट बराबर साठ है तो एक यूनिट बराबर तीस आ जाएगा। इसका मतलब जो ए कुल काम करेगा, कितने दिन में करेगा? तीस दिन में आंसर हो गया। दोनों मिलके उसी काम को कितने दिन में करेंगे? भाई एक यूनिट बराबर तीस आया है तो तीन यूनिट बराबर क्या आएगा? नब्बे। और तीस और नब्बे का जो एलसीएम होगा वो कितना आएगा दोस्तों? नब्बे ही आएगा ना। तो आपको पहले से ही पता है ना कि भाई ए और बी की वर्क कैपेसिटी तो पहले से ही पता है, ए की कितनी है? तीन है, बी की कितनी है? एक, दोनों को मिलाया चार, नब्बे बटे चार मतलब साढ़े बाईस। सिंपल। कई बार क्या होता है दोस्तों, करना भी नहीं पड़ता ना क्वेश्चन के लिए पूरा सॉल्व, और हम कर रहे होते हैं। क्यों? क्योंकि जो हमारी फाउंडेशन या बेसिक जो कॉन्सेप्ट है या फिर हमारी प्रैक्टिस इतनी नहीं है कि हम चीज़ों को समझ पाएँ और हम कॉन्फिडेंस में रह सकें कि हम सही कर रहे हैं। लेकिन अभी जो मैंने आपको ओरली बताया है उसको हम पूरा का पूरा बेसिक मेथड से करेंगे। देखिए ए की कार्य क्षमता बी से कितनी है? तीन गुनी है। क्लियर है? तो हम फर्स्ट मेथड से करते हैं। सबसे पहले ए की कार्य क्षमता और बी की। ए की यहाँ पर मैं आपको पहले से ही बता चुका हूं कि हम क्या लिखते हैं, कार्य क्षमता। ए की कार्य क्षमता बी से कितनी है? तीन गुनी है, तो ए की तीन आ जाएगी, बी की एक। क्लियर है? अब यहाँ पर दिया गया है, इसलिए वह एक काम को पूरा करने में बी से साठ दिन कम समय लेता है। भाई बी से कितना समय कम लेता है? साठ दिन कम समय लेता है। तो यहाँ पर आपको पता है ये अंतर आएगा दिनों का। लेकिन अगर आप देखें कि कार्यक्षमता ए की तीन है तो भाई ए का जो समय होगा वो कितना लगेगा, वो आपको पता है एक बटे तीन लगेगा, एक बटे तीन। इस तरीके से अगर मैं यहाँ पे लिख दूं फिर से सेकंड वाले हमारे तरीके से, तो ये यहाँ से मैं क्षमता लिख रहा हूँ, ए की कितनी है? तीन है, बी की एक है। तो इनको जो समय लगेगा वो आपको पता है जस्ट अपोजिट लगता है, उल्टा लगता है, तो एक बटे तीन होगा, ये एक ही रहेगा, इसका यहाँ पर गुणा हो जाएगा या क्रॉस मल्टीप्लिकेशन, तो एक अनुपात तीन, ये रहा समय का अनुपात। इसी वजह से बी से साठ दिन कम समय लेता है कौन? ए। तो दो यूनिट बराबर, दो यूनिट का अंतर आया ना इसमें, कितने हैं दिन? साठ दिन है, तो एक यूनिट बराबर कितना आ जाएगा दोस्तों? तीस दिन आ जाएगा। तो फर्स्ट क्वेश्चन का आंसर क्या हो गया? तीस। क्यों? क्योंकि एक यूनिट बराबर ही तो एक को समय लग रहा है ना, तो कितना आ जाएगा? तीस दिन आ जाएगा। क्वेश्चन सेकंड हमसे इसी में पूछा गया है। क्वेश्चन सेकंड में हमसे क्या पूछा जा रहा है? तो दोनों मिलकर उस काम को कितने समय में पूरा करेंगे? अरे भाई दोनों की जो आपको पता है समय क्या है, यहाँ पर आप गुणा करेंगे तीस का तो ये आ जाएगा नब्बे दिन, मतलब बी कितना अकेला समय लेगा करने में उसी काम को, नब्बे दिन लेगा। अब आपको पता है इन दोनों का एलसीएम लेंगे तो कितना बनेगा? नब्बे बनेगा। वर्क कैपेसिटी आपको दी है पहले से तीन और एक चार, नब्बे बटे चार मतलब साढ़े बाईस आ जाएगा। अगर आपको फिर भी कोई समस्या है तो देखिए हम यहाँ पर लिख देते हैं कि जो ए समय ले रहा है तीस दिन उस काम को करने में पूरा, बी ले रहा है नब्बे, एलसीएम या टोटल काम बनाएंगे हम नब्बे, जो कि हम पिछले क्वेश्चनों में देख चुके हैं। यहाँ पर तीन वर्क कैपेसिटी, यहाँ पर चार, तीन और एक कितना आया चार, चार का हम भाग कर देंगे नब्बे में तो क्या आ जाएगा? साढ़े बाईस आ जाएगा। I hope कि आप समझ गए होंगे। अगर आप यहाँ से कर रहे थे यहाँ से, तो उसको भी देखिए जरा, है ना।
ये यहाँ पर तीन इसका कार्य क्षमता है, आपको पता उल्टा होता है तो यहाँ पर एक, यहाँ पर तीन, इसका दो यूनिट बराबर अंतर कितना साठ, एक यूनिट बराबर तीस, एक बराबर तीस और तीन बराबर कितना नब्बे। टोटल काम बनाएंगे आप नब्बे। पहले तो यहाँ से एक आंसर आप ये कर सकते हैं फर्स्ट क्वेश्चन का कि तीस दिन लगेगा ए के लिए, बी के लिए नब्बे लगेगा अगर पूछा जाता है। दोनों के लिए आपको पता है तीन और एक चार का आपको भाग देना है नब्बे में, तो क्या आ जाएगा साढ़े बाईस दिन आ जाएगा। I hope कि आपके लिए ये कॉन्सेप्ट समझ में आया होगा दोस्तों, है ना। और अगर आपको ऐसा लगता है कि इस वीडियो में आपको कोई समस्या आई है तो आप मेरे लिए कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको कैसा लगा वीडियो या फिर आपके लिए क्या समस्या है, आप क्या चाहते हैं, आप फीडबैक भी दीजिए। Thank you.